हेलो, मेरा नाम सचिन है और हम आपके साथ पढ़ने जा रहे हैं क्लास एट का चैप्टर नंबर थ्री एक्सरसाइज थ्री सी का। ये है क्वेश्चन नंबर फोर और ये क्वेश्चन है स्क्वायर और स्क्वायर रूट से, बुक है आईसीएसई मैथ की। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो आजा भाई देखते हैं क्या करना है। तो इसमें बोला गया है square of which of the following number will not have six at their unit place. इसका मतलब ये है कि इन सभी नंबरों में से ऐसा कौन सा नंबर है जिसका स्क्वायर करने के बाद उसकी यूनिट प्लेस पे सिक्स नहीं आएगा। तो इसको समझने के लिए हमें ध्यान देना होगा उसकी यूनिट प्लेस पे। तो यहाँ जो है इस, इसके पास है यूनिट प्लेस पे फोर और इसकी यूनिट प्लेस पे है सिक्स। तो हम बता दें कि ऐसा नंबर जिसकी यूनिट प्लेस पे फोर होगा या तो यूनिट प्लेस पे सिक्स होगा, को इन दोनों में से फोर या सिक्स में से कोई भी नंबर किसी नंबर की यूनिट प्लेस पे होगा तो उसका जब हम स्क्वायर करेंगे तो उसकी यूनिट प्लेस पे हमेशा सिक्स आएगा। चाहे उसके यूनिट प्लेस पे फोर हो फिर भी स्क्वायर करने के बाद उसकी यूनिट प्लेस पे सिक्स आएगा, या तो उसको यूनिट प्लेस पे सिक्स है तो फिर भी स्क्वायर होने के बाद उसकी यूनिट प्लेस पे सिक्स आएगा। लेकिन इस क्वेश्चन का ये आंसर नहीं होगा, ठीक है। ये <clears throat> तो इन दोनों का स्क्वायर करेंगे तो जरूर यूनिट प्लेस पे सिक्स आएगा ही। तो हमें कौन सा नंबर लेना है, ऐसा नंबर लिखना है जिसका स्क्वायर करने के बाद उसकी यूनिट प्लेस पे सिक्स ना आए। तो इन दोनों के यूनिट प्लेस पे सिक्स जरूर आएगा और इसके अलावा जो नंबर बचता है उसका स्क्वायर करेंगे तो उसके यूनिट प्लेस पे सिक्स कभी नहीं आएगा, ठीक है। तो फर्स्ट वाला, सेकंड वाला और फिफ्थ वाला, इन तीनों के यूनिट प्लेस पे स्क्वायर करने के बाद यूनिट प्लेस पे सिक्स नहीं आएगा। तो इसके लिए हमने एक स्पेशल वीडियो बना दिया है, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, उसको भी देख लेंगे आप तो और थोड़ा से और अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। उस वीडियो का नाम है properties of square नंबर, ठीक है, तो उसको देख लीजिएगा। अब सीधे सीधे चलते हैं आंसर की तरफ। तो अब हम देखेंगे आंसर को कैसे लिखना है। तो यहां लिखेंगे the squares of the following numbers will not have six at their unit place. तो वह नंबर होगा थर्टी फाइव फर्स्ट वाला, और सेकंड वाला ट्वेंटी थ्री, ठीक है, और लास्ट में है फिफ्थ वाला। ये ये तीनों ऐसा नंबर है जिसका अगर हम स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर होने के बाद इसकी यूनिट प्लेस पे कभी भी सिक्स नहीं आएगा। हमने बता भी दिया है कि ऐसा कौन सा नंबर है जिसके यूनिट प्लेस पे सिक्स आएगा, तो ये इसको इसके यूनिट प्लेस पे सिक्स आएगा और इसके अलावा जो नंबर बचता है इसके यूनिट प्लेस पे सिक्स नहीं आएगा। ऐसा नंबर जिसके यूनिट प्लेस पे फोर होगा या तो उसके यूनिट प्लेस पे सिक्स होगा, उन सभी नंबर का अगर हम स्क्वायर करेंगे तो हमेशा उसके यूनिट प्लेस पे सिक्स आएगा। लेकिन ये दोनों आंसर नहीं है। इसमें हमें बताना था कि किसकी यूनिट प्लेस पे सिक्स नहीं आएगा, तो ये जो बचा हुआ है इसकी यूनिट प्लेस पे सिक्स कभी नहीं आएगा। ठीक है, तो अब भाई आंसर देख लीजिए। अब आई मुद्दे की बात, बात समझ में आई हो तो वीडियो लाइक करिए और चैनल सब्सक्राइब। बाय।